नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्पीक नौलज में दोस्तों जसा कि आप सभी को पता है कि 200 परशन का सरीज चल रहा है तो आज जो हम पॉलिटिकल साइंस के important question को लेकर आये हैं दोस्तों इस वीडियो शुरू से लकर आखिर तक देखना है अगर आप इसको देख लेते हैं तो एक्जाम में जाकर आसाने से आप बैठ जाएंगे और सारा important question जो है आपको इसमें पूछ दिया जाएगा तो वीडियो शुरू से लकर आखिर तक कर लिजे और आज साथ बजे से हिस्टरी का टॉप साथ अब्जेक्टिव कोशन को हम लेकर आएंगे तो उस टेनल में आप लोग चले जाएगा सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस्ट कर लिजे का जब हम लाइब आएंगे तो आपको जह नोटिफिक्शन पहुंच ज जाएगा यानि डी नंबर हो जाएगा यानि डी एम के यानि राइट अंसर हो जाएगा ठीक है डी एम के जो है विरोदी आंगलन दल था अब बढ़ते हैं पर दूसरा परशन इसक्रीन पर आई हुई है क्या कह रहा है निमन मैंसे किस राजिका निर्मान भाषा के आधर प लगबग 120 को कवर करेंगी इसलिए जो है आप लोग पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा और इस वीडियो में आपको हंड्रेट परसंट जो है दस से पंद्र अबजेक्टिव कोशन जो है एक्जाम में आपको पूछ दिया जाएगा तो चले तीन नंबर को देख लेते देकर देखते हैं 14 नंबर कोशन किस वर्ष गो भारत संकार जीबना तो इसका राइट तो पांच नमबर राइट अंसर क्या कह रहा है कह रहा कि उन्हें सो उन्चास ठीक है अब बढ़ेंगे अगले परश्ण के और तो यहां पर आचुकी है तो आप लोग बताते हैं कि अगला वीडियो कि शुषय पर होना चाहिए तो यह जरूर बताएंगे आप सभी कोई अब यहां पर देख लेते हैं क्या कह रहा है कि पर्थम गूट निरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा तो इस मार्सल टीटो राइट अंसर हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परशन तो दोस्तो साथ नमबर को देखें यहां पर क्या कह रहा है कि स्वयत संका विगधन कब हुआ था तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा तो श्री नमबर यानि 25 दिसंबर 1991 को हुआ था ठीक है चले तो इस वीडियो को पूरे दरूर देखना इसमें से आपको लगबग 120 कोशन को में कवर करने वाले हैं इसमें से लगबग आप लोग को एक्जाम में यानि पूछ दिया जाएगा लगबग 120 कोशन में आपको 20 कोशन जो है 100 परसंट जो आ जाएगा ठीक है अब देख जेते हैं आठ नमबर कोशन क्या कह रहा है आपर कह रहा कि सीत युद्ध के दवरान जर्मेनी का एक करन किश वर्ष में हुआ था तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों तो शी नमबर राइट अंसर यानि क्या हो जाएगा तो दोस्तों लाइव क्लास आने के के लिए आज 7 बजे ठीक है आज जैसा कि आप सभी को पता है कि 13 तारीख है तो आज यानि 13 तारीख से 2021 की पूरी तयारी जो हम लोग करने वाले हैं लाइब में तो अगर आप लाइब क्लास करना चारा है तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है उसको सब्सक्राइब कर कर लीजिए ताकि जब भी हम लाइब आएंगे तो आपको जो नौटिफिक्शन पहुंच आएगा और आप समय पर लाइब आप आएंगे तो टाइम कितना बज़े है साथ बज़े रात जो है लाइब आने वाले हैं अब देख लेते हैं आपर नौनमबर परश्न तालवान का उदय कहां हुआ तो इसका राइब नौनमबर का थेमिस्टेग में बोल दिया था तो टी नंबर कहा है यहनी पाकिस्तान में जो उदय हुआ था क्या अब बढ़ते हैं अगले परश्न की ओड़ तो अब 10 नमर को देख लेते हैं क्या रहा है कि उगते सुर्य का देश आपान को कहा जाता है अब यहां पर अगला परश्ण आई हुई है फ्रक्का समझोता किन देशों के बीच संबंदित है तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा तो बारत बांगलादेश अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की और क्वेश्ण नंबर 12 तो इस्क्रिन पर क्या अस्थापना कब हुवी थी तो बारे नंबर का राइट अंसर क्या हो जाएगा तो बी नंबर राइट अंसर यानि उन्हें सो संतावन राइट अंसर हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की और तो दोस्तों काफी इंपोर्टेंट सभी जो है प्रस्ण को हम नहीं नfelक्त देखिएगा ठीक है तो देख लेते हैं चाव्दे नंबर प्रस्ण यहांक पर क्या रहा है तो पंद्रें नंबर में कह रहा है कि रखनेमें विकास भारतिये नेता की परमुख भूमी का थी तो 15 नमबर का राइट अंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड तो C नमबर राइट अंसर यानि 1969 राइट अंसर हो जाएगा फिक है अब बढ़ेंगे अगले परशनी और तो अगला पषनी अपर आचुकी है एंडिया इंड्रा गांदी इज़ इंडिया इज़ इंड्रा घंडी किस ने कहा था तो राइट अंसर क्या हो जाएगा तो 216 नमबर का तो चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है वहाँ जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बेलाइकन को प्रेस कर लीजे ताकि जो है जब भी यानि साथ वजे हम जिस दिन भी लाइब आ जाएंगी तो आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी और आप भी जोड़ पा अधिकार कानुन भारत में किस वर्ष लागू हुआ था तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा उनिस नमर का तो डी नमबर यानि 2005 ठीक है अब बढ़ेंगे अगले परश्न की और तेहां पर आज चुकी है बीस नमर परश्न क्या कह रहा है दोस्तों कह रहा है कि निम्नल इकीस नमबर परश्न आचुके स्क्रीन पर क्या कह रहा है कि यूरोपिय संकी मुद्रा है तो क्या है यूरोपिय संकी मुद्रा क्या है तो इकीस नमबर का राइट अंसर क्या हो जाएगा श्री नमबर यानि यूरो राइट अंसर हो जाएगा यूरो ठीक है श्री नमबर आप मिस्क्रीन पर आ चुकी है 22 या राल प्रशन स्था? और 35 नंबर क्या कह रहा है और बढते हैं अगले परश्न के और तेस नंबर कोश्ञन क्या के रहा है तोちゃん आपकोजिट का सदस?- कहूं सा? तो सार्क का सदस्य कौन सा नहीं है तो इसका राइट अंसर क्या है तेस नंबर का तो तेस नंबर का राइट अंसर हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की ओर तो यहां पर आचुके 25 नमर परश्ण क्या कह रहा है कि एक आतंगवादी संगटन है किस देश का तो 25 नमर का राइट अंसर क्या हो जागा दोस्तों यह नमर नहीं स्रीलंका का जो है अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की ओर तो 26 नमर परश्ण क्या क्या रहा है कि किस ने स्वयत संग मैं आस्ट्रोई का की सुरुवात की थी तो 27 नमर का राइट अंसर क्या हो जाएगा यानि बी नमबर राइट अंसर यानि क्या हो जाएगा मिखाइनल गुरवाचे राइट अनसर हो जाएगा अब बढ़ेंगे अगले परश्ण की ओर तो 28 नमर क्या कह रहा है सुंदर लाल भाहुगुणा का संबंध किस से है तो इसका राइट अंसर क्या हो जागा दोस्तो अठाइस नंबर का शी नंबर राइट अंसर हो जागा यानि चीप को आंदुलन से अब बढ़ेंगे अगले परशने की ओर तो अगला यहाँ आपर आज चुकिए है क्या कहा रहा है कि कौन भारती है भारत का पर्थम गवर्णर ज अब बढ़ती है अगले परशने की ओर तो यहाँ पर 32 नंबर परशने आज चुकिए है क्या कहा रहा है क्या रहा है अकाली दल कि एक राजनेजिक दल है किस राज्यका तो इसका राजनेंसर क्या हो जागा तो बी नंबर यानि पंजाब का है ठीक है अब बढ़ेंगे आपर अगले परशने की ओर 33 नंबर का क्वेशन क्या करा कि 1995 का बांडूंग समेलन कहां हुआ था तो इसका राजनेंसर के अग्या रूप में कौन कारें करता है तो चौतिस नंबर का राजनेंसर क्या हो जाएगा तो शी नंबर राइटनसर यानि ओपर आस्टरपती राइटनसर हो जाएगा अब बढ़ेंगे आपर अगले परशन की ओर 35 नंबर क्वेशन क्या कह रहा है कि भारती यह जनसंग के सनस्थापक कौन थे तो 35 नंबर का राइट अंसर क्या हो जाएगा यह नंबर हो जाएगा तो इस वीडियो को पूरे देखना अगर अभी नहीं देख पा रहे हैं तो बाद में जो है देख सकते हैं ठीक है अब यहाँ पर देख लेते हैं राज्य टच करेंगे तो आप जो है क्या करेंगे बाद में एक्जाम देने के बाद में इस वीडियो को देखते हैं तो आप बहुत जादे परस्ताइंगी कि यह पूछा था और मैंने पढ़ा नहीं सो जो है बनानी पाया तो आप इसलिए पूरे वीडियो को जरूर देखना अब 37 37 नमबर को देख लेते हैं भारत में लहपुरुस के नाम से कौन जाने जाते हैं तो दोस्तों इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा यह नहीं 37 नमबर का शी नमबर राइट अंसर हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परशन के औरत यहां पर आठ चुकिए 38 नमबर क्या क करें भारत के पर्थम गिरह मंत्री कौन थे तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा दोस्तों 49 नमबर का सी नमबर राइट अंसर हो जाएगा अब बढ़ते हैं अगले परशन की और तो यहां पर देख लेते हैं 41 क्या कह रहा है कह रहा है कि भारत तो यहां वर्ष चीन ने भारत पर आकरमन किया था तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा यह नमबर यानि 1962 में किया था अब दूसरा नमबर यहां पर देख लेते हैं यह आई 42 क्या कह रहा है कह रहा है कि बांगलादेश का निर्मान किस वर्ष हुआ था तो इसका नंबर यानि परकाश नारायने अब चबवालिस नंबर को देख लेते हैं तो चबवाल इसक्रीण पर आज चुकिए है क्या कहीं बिहार की परतम महिला मुक्ष मत्री कौन थी तो चबवारीज नमबर यानि रावरी देवी राइट रह जाएगा अब बढ़ते हैं अगले पर इसवे मानब अधिकार दिवस कब मनाया जाता है तो इसका रायत नसर क्या हो जाए चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है उस चैनल को जोई करिए और लाइब हर दिन आईए ठीक है उसमें जो है मोक टेस्ट भी होता है और आपको जो है नमबर भी दिया था कि कितना नमबर आपको जो है आया एक्जाम में तो 47 नमबर परश्ण को देख लेते हैं क्या कह रहा कि इमनेस्टी इंट्रेनेशनल संब्धिद है तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा तो राइट आंसर जो हो जाएगा दूस्तों क्या हो जाएगा यानि 47 नमबर का बी नमबर 48 नमबर परश्ण तो 48 नमबर परश्ण जो कह रहा है कि क्यूबा संकत कि वर्ष उत्पन हुआ तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा 48 नमबर का यह श्री नमबर राइट इंसर यानि 1962 में हुआ था अब बढ़ लेते हैं अगले परश्ण की और तो यहां पर क्या कह रह 54 नमबर परश्ण तो यहां पर आच चुकी है जनता पार्टी की अस्थापना कब हुवी थी तो इसका राइट इंसर क्या हुआ यह नमबर राइट इंसर यानि 1997 को हुई थी अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की और तो 52 नमबर परश्ण यहां पर क्या कह रहा है कि भारत के प्रतम उपरास्ट्रपती कौन थे तो इसका राइट अंसर क्या हुजा है दोस्तों यह नमबर नहीं कि राइट इंसर यह डॉक्टर राधा कृष्णन राइट अंसर हो जागा ठीक है अगर मुसलिम बोलेगा तो यहां पर डॉक्टर जाकर ठीक है अब बढ़ते हैं नमबर का यानि डी नमबर हो जागा उन्तिस राजे थे लेकिन अभी जो है अठाइस राज है ठीक है अब बढ़ते हैं अगले परशने की और यहां पर आचुके दोस्तों क्या कह रहा है कि भारत में पहली बार रास्ट्य अपातकाल कब लगाया गया था तो चौबन नमब अब बढ़ते हैं अगले परशन के और यहां पर आचुके दोस्तों क्या करा कि राज्य पुनरकटन आयों की अस्थापना कब हुवी थी तो 57 नमबर का राइट अंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा यह नमबर राइट नसर यानि उन्हें सु तरेपन अब बढ़ते हैं अगले परश्टा के और अंठावन नमबर तो यहां पर आचुकी है क्या करहें उन्हें सु चौटतर की रेल हर्ताल के नेता कौन थे तो 58 नमबर का राइट अंसर जो हो जाएगा यानि ची नमबर राइट अंसर जोड़ रेल जो जाएगा अब बढ़ते हैं पर साथ नमबर परस्ट ने कि उन्साठ नंबर तो क्वेश्चन पर यहां क्या कह रहा है कि भारत में मद दाता होने की नियुंतम आयू क्या है तो इसका राइट नंसर क्या जाएगा उन्साठ नंबर का तो शी नंबर निंए 18 वर्ष अब वड़ते हैं पर अगला परशन नहीं क्वेश्चन नंबर साथ क्या करें भारत में नई आर्थी की नीती की शुरुवात कभ हुवी थी तो साथ नंबर का क्या हो जाएगा अगर आप लोग भी जानते हैं तो मेरे साथ जवाब देते जाएगा डी नंबर चंद शेकर आजाद अब बढ़ते हैं आप दूसरा परशन इंग्लिस वर्जन ज अब बढ़ते हैं अगले परशन की ओर तो यहां पर आज चुके हैं इंग्लिस और हिंदी दुनों वर्जन में अनुछे 370 का संबंध किस परदेश था ठीक है दोस्तों अभी नहीं है पहले था तो इसका राइट अंसर क्या बी नंबर नी जम्मू कश्मीर अब बढ़ते ह अगले परशन की ओर चार चार नंबर क्वेशन क्या करा दोस्तों कह रहा कि डॉक्टर श्याम परशाद मुखर जी किस दलके नेता थे तो चार नंबर का राइट अंसर हो जाएगा यह नंबर यानि भारतिय जनसंग हो जाएगा अब बढ़ते हैं यहां पर पांच नंबर क चेकी और तो यहां पर आज चुकिए छे नंबर क्या कह रहा कि 1956 में भारतिय राज के पुर्ण गठन का आधार क्या बनाया गया था तो छे नंबर का राइट अंसर यह नंबर यानि भासा को जो है आधार बनाया गया था अब यहां पर देख लेते हैं साथ नंबर हो जाएगा अब बढ़ते हैं आपर क्वेशन नंबर आठ तो आचुकि आठ नंबर क्या कह रहा तो चलिए भारत सवतंत्र भारत के परतम ग्रह मंत्री कौन थे तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा आठ नंबर का तो यह नंबर हो जाएगा यानि सरदार बलबाई पर तेल अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की ओर यहां पर क्या कह रहा कि गोवा भारती संग का किस राज वर्ष हुआ तो गोवा जो किस राज वर्ष है भारत संग का राज मना तो इसका राइट अनसर नौ नमबर का डी नमबर हो जागा फ्रेंड यानी 1987 तो सबस्क्राइब अगले परश्ण की ओर दोस्तों तो यहां पर आचूए दस नमबर क्या कह रहा कि भारत में कुल कितने संग शाषित परदेश है तो राइट अनसर शी हो जाएक नी 8 शंगशाषित परदेश है ठीक है अब बढ़ते हैं अगले परशन की और तो इंगलिस वर्जन यहाँ पर नीचे रह जाएगा भारतिय अर्थ विवस्ता को हम क्या कहेंगे तो जोस्तों 11 नंबर का राइट असर यानि शी नंबर मिस्रित अर्थ विवस्ता कहेंगे अब बढ़ते हैं 12 नंबर की ओर ठीक है दोस्तों चलिए 12 नंबर तो यहाँ पर इंग्लिस वर् यहाँ पर आ चुकी है क्या कह रहा है अगला परस्ण कह रहा कि खाद संकट से सबसे अधीक किस राज परभावित था तो दोस्तों यहाँ पर विच स्टेट इस दा मोस्ट एफेक्टिव प्रॉम फुड प्रोब्लम तो दोस्तों इसका राइट आंसर जो हो जाएगा पंद बिहार ठीक है दोस्तों चले अब चौदर नंबर को देखेंगे यहाँ पर आ चुकी है क्या करा दोस्तों हूँ प्रोपोईज्ट दैफ फाइब प्रिंस्पल आफ प्रचेस सीट तो दोस्तों यहां पर क्या करा कि पांच सिद्धान किसके तुवारा घोंशित किये गए थ दोस्तों यानि जवाहर लाल नहरू अब बढ़ते हैं यहां पर क्वेशन नंबर 15 की और तो यहां पर आच चुके दोस्तों क्या करा कि भारतिये विदेश नीती के आधार अस्थम कौन था तो राइट अंसर जो जाएगा सोले नंबर 15 नंबर का राइट अंसर सी नंबर न Union Nation यानि किसने कहा था कि सन्यक्तुरास्ट के बिना आधुनिक विश्व की कल्पना नहीं कर सकते हैं तो राइट अंसर सोले नंबर का डी हो जागा इंद्र कुमार गुज्राल चले अब यहां पर देखिए जैजवान जैकिसान नहीं जैजवान जैकिसान का नारा किसने दि अंसर होगा ठीक है दूस्तों चले अब बढ़ते हैं आप पर क्वेशन नंबर अठार है तो यहां पर क्या कह रहा है कि लाल बहादूर साश्त्री का निधन कब हुआ था तो अठारे नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा बी नंबर यानि ग्यारा फरवरी या सोरी जन् आफ इंडिया इंद्रा गांधी तो यहां राइट अंसर कौन सा हो जाएगा उनिस नंबर का बी नंबर हो जाएगा यानि इलहाबाद उच विश्वद उच नियायाले अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की और तो यहां पर आचुके 20 नंबर परश्ण क्या करा है अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की और क्वेश्ण नंबर एक इस क्या करा फ्रेंड करा कि इंद्रा गांधी ने भारत में अपातकाल की घोष्णा कभी की थी तो 21 नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा फ्रेंड यानि बी नंबर राइट अंसर पांच जुलाई 1975 में की थी अब देखेंगे हम लोग 22 नंबर क्वेश्ण तो 22 नंबर क्वेश्ण याप पर आ चुकी है तो चलिए तो 22 नंबर का जो इंग्लिस वर्जन में थुरसा या मिस्टेक हो चुका है सुर्परत्म किस राज ने महिलाओं को पंच पंचायतों में पचास प्रतिसत आरक्षन दिया तो 22 नंबर क्या हो जाएगा तो ए नंबर राइट अंसर हो जाएगा यानि बिहार ठीक है अब बढ़ते हैं आपर क्वेश्ण नंबर 23 तो इंग्लिस वर्जन नीचे में रह ज यानि उत्तर परदेश दा हरियाना अब बढ़ते हैं अगले परश्ण की ओर तो यहां पर आज चुके दोस्तों क्वेश्ण नंबर 24 गोवा भारत पर किस विदेशी राज का सासन था गोवा पर किस विदेशी सासन का राज था तो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों 24 इस नंबर का तो शी नंबर यानि पूर्तगाल का ठीक है अब बढ़ते हैं आपर क्वेश्ण नंबर 25 स्क्रीन पर है क्या करें दोस्तों करें कि तेलंगाना का आंधुलन किस राज से संबंदित था तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा डी नंबर यानि आंध्र परद तो 26 नंबर का राइट अंसर सी नंबर हो जाएगा उत्तर परदेश अब बढ़ देंगे यहां पर अगला परश्ण की ओर तो अगला परश्ण अपर क्या करें स्रीत युद्ध के समय पुंजिवादी गुट का नेतृत कर रहा था तो कौन कर रहा था इसका राइट अंसर 27 अब यहां पर देख लेते हैं 28 नंबर क्या कर रहा कि स्वयत संग का अंतिम राष्ट्रपती कौन था तो इसका राइट अंसर 28 नंबर का बी नंबर हो जाएगा नी मिकाईल गोर्चावे राइट अनसर हो जाएगा अब बढ़ेंगे यहां पर 29 नंबर परश्ण तो आज़ यहां पर आज चुकी है क्या करें ऑपरेशन डेजर्ट स्टर्म किस से सम्मधित है तो दोस्तों इसका राइट अंसर 30 नंबर का क्या हो जाएगा यानी 30 नंबर का बी नंबर हो जाएगा क्या परतम खाड़ी यूदिसे ठीक है अब बढ़ेंगे अगले परश्ण की और तो यानि अमेरिका अब बढ़ेंगे अगले परश्ण की और तो यहां पर आचुके 32 नंबर क्वेशन क्या करें इन में से कौन दक्षेश का सदस है नहीं है इसका राइट अंसर 32 नंबर का तो सी नंबर हो जाएगा फ्रेंड यानी चीन ठीक है अब बढ़ेंगे अगले परश आचुके 34 नंबर क्या करा कि अंतरा राश्टरी नियायाला में कितने नियाधिस होते हैं तो 34 नंबर हो जाएगा यानी पंड़ है अब बढ़ेंगे अगले परश्ण की और तो यहां पर आचुकी है से किस देश को सबसे अधीक खत्रा है तो 35 नमबर का राइट आंसर जो हो जाएगा यह नमबर सुरी 36 नमबर हो जाएगा यानि माल दीप तो अगर आप पीडियाफ खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों पीडियाफ के लिए जो है इस नमबर पे कॉल या फिर वाटसप कर सकते है पीडियाफ खरीदने के लिए ठीक है जो काफी इंपोर्टेंट पीडियाफ मिलेगा आप सभी को छे नौ आठ पांच आठ चार ठीक है इस पर आप कॉल या फिर पटसप कर सकते हैं अब यहां पर आ चुकी है क्या करें प्रम प्रागत सुरक्षा नीती का कौन तत्व है त क्या करा कि वर्ल्ड सोशल फॉर्म की पर्थम बैठक किश देश में हुई तो इसका राइट एंसर के अर्टिस नमर का यह नमबर हो जागा नहीं ब्राजील में हुई थी अब बढ़ते हैं आप पर क्वेशन नमबर 49 क्या करा कि विस्दा मोस्ट एफेक्टिव फ्रॉम ग् चाजिस नमर का यह नमर हो जागे निर्धन ता हुवी थी ठीक है वेश्वी करेंसे ठीक है अब दोस्तों अगले आप अलश्न के वर बढ़ेंगे तो यहां पर अंतीम क्वेशन है और इस तरह के हम लोग चाजिस चाजिस जो सेट पढ़ने में दस सेट दस सेट में आपको यह कितना है पार्ट वन हम लोग बना चुके हैं पार्ट यह बना यह देखे हैं अब पार्ट थी के लिए आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं और दोस्तों ठीक है तो इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा क्या कहता है कि भूमंडली करन किन शेत्रों को सामुईत करता है तो अगर आप लोग जानते हैं तो आप लोग दे सकते हैं अन्था मैं भी आप सभी को बता दे रहा हूँ तो आपने फ्रेंड को शेर कर दीजी ताकि उनको भी फाइदा हो जाए ठीक है तो अगर आप लोग हिंदी और हिस्ट्री और जो है पूलेटिकल साइंस का वीडियो न देख सकते हैं आज का वीडियो इतना है तक तब तक के लिए जाहिंद जारत मिलते हैं अगले वीडियो पर